ग्यारा तारीक मुझे नहीं पता है कि ग्यारा तारीक में नहीं पतिहासिक गट्टा गट्टा है जारखन के शंदर्ट ग्यारा ही तारीक उन्ने सो आठ को सी एंटी टेक्ट लागू हुआ पिछले साल ग्यारा नवंबर को ही सदना धर्म कोड शदन ने पारित किया और आज 11 नवंबर 2022 कोई सदन ने 1932 और OBC आरक्षन राज की जनता को देने का निर्णे लिया आरे माप में आप इस आज वां पर इस नाव इस तर इस राज का आप्मा रहा है अधरने गुरुजी दिसवन्म गुरु सिभूस्वरें जी के नित्रत में एक लंबा श्राइश्व ने निद्वाख्याव राज बना राज की बात है राज बनने के बाद इस राज का बागडोर ऐसे लोगों के हाथ में चला गया जिन्होंने राज के ओविसी समुव को मिलने वाला 27 परतिसत कारक्षन को भी किया अस्थानिये नोजवानों के भविस के साथ यूजनाबत तरीके से खेलवाड हुआ और बिगद 20 सालों में इस राज के जन्मानस के उपर जो अत्यचार हुआ वो किसी से छुपा नहीं है चाहे किसान हो चाहे मजदूर हो चाहे सरकारी करमचारी हुआ नुबन खर्मी हो सभी के उपर और आपने देखा कि आदिवासी दली पिछड़ा अल्प संखेक बहुल राज में समस्याओं का जो और इस परतारना का जो दर्द था उस दर्द का दिगत 20 वर्सों में क्या आलम रहा है पूरू में मंत्री मुकमंत्रियों का घिराव अपनी हक अधिकार के लिए लोग करते थे और आज ऐसा क्यान पड़ा कि राज के मंत्री बिधायद मुकमंत्री का घिराव फूल माला और बुलाल और बढ़ाई देने के लिए हो रहा है ऐसा मंजर आपने नहीं देखा होगा सरकार के महपूर निर्णे से इस राज को एक आसा और उमीद जो जगे है आप गाउं गाउं जाके देखें एक उत्सा और एक खुसी का महौर वही हमारे बिपग्ष गुर्रा लाग रहे हैं और अपने सडियंत्र को और एक एजन्सी केंडरी एजन्सी समयधारिक संस्थाओं के मांतर से हम अन्जाम देने में लगाता है बुरे आसरत है आज ही है का ये मिलने राज के राजनी तिक दलों के लिए राज के जन्मानस के लिए यहां के मूल वासी आदिवासी प्रिदी के लिए बहार से भी आई हुए लोगों के लिए कितना महत्तुन रखता है हर राज में राजवासियों को अधिकार देने के नियम कानूं बनाए जाते हैं और प्रवासी लोगों को भी जो दुशे राजों से यहां आकर बसते हैं गुजर बसर करते हैं उनके सरच्छन के लिए भी काम करते हैं आज राज शरकार इस दुरूप से लगबख साल भरी ठीक से कान कर पाई है दो साल करोना को हम लोगों ने जहला अभी काम करी रहे थे सुखार की स्थिति राज पे आदी ऐसे स्थिति में सारी चुनोकियों को छेलते हैं वही है सरकार जनकल्यान जहुमों की विकास पर निरंतर प्रयास रथ है हमारी सरकार हमारे गड़बंदन पांग्रे सार्जेडी गेमें के लोग ने पुरे मजबुती के साथ है विपक्ष के हर चुनोकियों का सामना किया है एंके परकार इंस सरकार बनने के बाद सरकार गिराने का विधायकों को दिख भरमित करने का खरीद परोद करने का सरकारी एजेंसियों के द्वारा गरा धंकाने का परियास निरंतर जारी है लाग कुछ वो कर ले सरकार की कदमे ना रुकी है ना रुकेगी और जन्हित में कार करते रहे देखिए लगबद आज के जॉलंत विसाय पर गरतमान सरकार ने लगबद सारे निर्णे लिया और जो समयधानिक परक्रिया है समयधानिक परक्रियाओं के साथ इन कानूनों को सुरक्षा कहज देने का हम लोगों ने मार्ण परस्ष्ट किया है अब ये केंदर सरकार को इसका पुरा इस पर आखरी निर्णे लेना है और इससे हम लोगों ने नवी अनिसुची में बेजने का हम लोगों ने आज नेने लिया यह हम ही नहीं बारते जन्ता पार्टी सासित राजी भी अपने अरक्षण को लेकर नवी अनिसुची में अपने विधैक को बेजने का काम कर रही है जो एक सम्मेधानिक लोगतांत्रिक देबस्ता है अब ये सरकार दिल्ली में जानकर पूरी की पूरी जनताराज की अपनी इस अधिकार पर मोहर लगाने का गुवार करते रही हमने कहा अब दिल्ली में जाकर के अपने अधिकारों का आखरी मोहर लगाने का प्रयास जारी करीगी तो इनको लगता है कि जेल के माध्यम से तरह तरह के आरोप लगाकर हमारे राजनितिक वजूद खतम करेंगे हमारे आदने जिसम्गुरु सीबु स्वरेंजी राज अलग करने के इतियास में कितने बार जेल गए आज उन्होंने राज अलग बना कर हमें दिया और आज हम लोगों ने इस राज को 1932 सी का दिकार दिया और यह ऐसे अंजाम तक पहुंचाने में कई रोड़े तो आते हैं लेकिन ये रोड़ा मौझूदा मौझूदा रोड़ा बारती जन्ता पार्टी के द्वारा कूत्तन किया रोड़ा है इससे मां हमारी छवी खराम हो सकती है ना हमारी राजनितिक ताकत कम हो सकती है बनके सरकार और मजबूती से आने वाला समय में अभी कितने की हम लोगों का सबरतन हम लोगा बिदाए दावन के संख्या है अगले बार हम लोग 75 के संख्या में रहेंगे अपने राजिस जुड़ी हर ताजा ख़बरों के लिए आप हमें सब्स्राइब क साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले